हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और मैं भी बढ़िया हूँ। और अभी समय जो है वो एक बजकर तीस मिनट हो गया है और हम लोग आज आने में हो गए हैं बहुत ही ज़्यादा लेट। और आज धूप जो है वो भी बहुत तेज़ है, इसलिए बड़े भाई बोल रहे हैं काम जो है वो थोड़ी लेट करेंगे, क्योंकि हम लोगों का काम आज सिर्फ दो से तीन घंटे का ही है और हम लोग आज सिर्फ जो बेल उखड़ गई है उसको ही लगाएंगे। इसलिए बड़े भाई कह रहे हैं काम तो अब शाम को ही करेंगे, जब धूप थोड़ी हल्की हो जाएगी, जब काम इतना ज़्यादा है नहीं तो क्यों इतनी तेज़ धूप में मरना। तो ऐसे ही हम लोग अभी बाग में बैठे हुए हैं छाई में और उसके बाद में करेंगे थोड़ा बहुत काम। हालांकि मैं तो अभी छाई में नहीं हूँ, मैं तो हूँ यहाँ पे तालाब के किनारे अपने। ये देखिए यहाँ पे बेल लगी हुई है और जो मेरे पीछे ये जो तालाब है इसमें पानी भरा हुआ है। और अभी कुछ दिन पहले पवन सिंह जी ने पूछा भी था कि हम लोगों का तालाब जो है वो कितना बड़ा है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो मेरा तालाब है वो साढ़े तीन बीघे के आसपास है लगभग, और कहीं कहीं कच्चा बीघा पक्का बीघा भी बोला जाता है। और ये हम लोगों का तालाब साढ़े तीन बीघा पक्का है। और आज मैं आपको एक नई बात बताता हूँ कि ये जो आप मेरे पीछे तालाब देख रहे हो और ये जो तालाब है और इसके ऊपर भी वहाँ पर जो खेत वगैरह बना हुआ है, हम लोग पहले ये तालाब पूरा ही करते थे जो कि लगभग छः से सात बीघे का था और थोड़ा बहुत हिस्सा वहाँ पे भी है जो कि खाली डला रहता है। और जिस टाइम हम लोग ये पूरा तालाब करते थे तो तालाब जो है वो बहुत ही बड़ा होता था और इस पूरे सात बीघा में हम लोग करते थे सिंघाड़े की खेती। और मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि पहले हम लोगों का तालाब कितना बड़ा था। तो यहाँ पे ये आप देख रहे हो कि ये तालाब है, ये हम लोगों का तालाब है जिसमें कि हम लोगों ने पूरे तालाब में ही बेल लगा दी है और इतना ही एरिया यहाँ पे है, ये देखिए, जिसमें कि मछली वगैरह पलती है। और अभी तो इसमें पानी भरा हुआ है, लेकिन इसमें बच्चे बाद में ढीले जाएंगे। और ये देखिए हम लोगों के दोनों के बीच के तालाब में ये मैड़ डलाई गई थी और इसी तालाब के ऊपर एक खेत भी बनाया गया है जिसमें कि भराई वगैरह की गई है। यहाँ पे आधे तालाब में खेत बनाया गया है और ये आधे तालाब में, और हम लोगों का तो खैर अभी पूरा ही तालाब है जिसमें कि हम लोग सिंघाड़े की खेती करते हैं। लेकिन आज के दो तीन साल पहले हम लोग ये इतना पूरा एरिया है उसमें सिंघाड़े ही करते थे। ये देखिए, जब हम लोग पहले इस पूरे एरिया में सिंघाड़े करते थे तो जो तालाब है वो बहुत ही बड़ा हो जाता था, जिसमें कि काम करने में हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा दिन लगते थे। और अभी हम लोगों का तालाब जो है बहुत ही छोटा हो चुका है और इस तालाब में सिर्फ हम दोनों लोगों ने ही बेल लगाई है, जबकि ये तालाब जब पूरा हुआ करता तब इसमें चार लोग काम किया करते थे, मैं, मेरे बड़े भाई और उनसे भी एक बड़े भाई हैं और मेरे पिताजी। टोटल हम लोग चार लोग इस पूरे तालाब में काम करते थे। लेकिन तब भी जब हम लोग चार लोग काम करते थे तो बहुत ही ज़्यादा लेट हो जाते थे और लगभग जुलाई भी लग जाती थी पूरे तालाब में बेल लगाने लगाने में ही। लेकिन अब सिर्फ तालाब में हम दो लोग ही काम करते हैं और मेरे पिताजी वो अब तालाब में काम नहीं करते हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ कि तालाब में कितने तरीके से पार्टीशन हुआ है। तो यहाँ ये जो मैल डली हुई है, यहाँ पे सिंघाड़े के तालाब है और यहाँ पे इतने में मछली पलती है। और ये इस तरफ का जो हिस्सा है वो आधा गहरा है और आधा जो है आधा खेत टाइप का बन गया है। और इसमें अभी तो खैर पानी भरा हुआ है क्योंकि अभी कुछ दिन पहले बहुत ही तेज़ बारिश हुई थी जिसकी वजह से अभी भी इसमें पानी भर जाता है। और अगर आपको मैं आगे दिखाऊं तो यहाँ पे तो खैर इतना हिस्सा है, लेकिन इसके आगे थोड़ा और हिस्सा था जिसमें कि हम लोग और सिंघाड़े की बेल डालते थे। ये देखिए ये इतना एरिया है जो कि बहुत ही पतला पतला एरिया था, उसमें भी हम लोग बेल लगाते थे, लेकिन हम लोगों ने इस साल उसमें बेल नहीं लगाई है, क्योंकि उस गड्ढे से गाँव के लोग मिट्टी वगैरह निकालते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे बहुत ही बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं। और जब बरसात का पानी बरसा तो वहाँ पे एकदम से ही पानी बरस गया है, जिसकी वजह से वहाँ पे गहराई जो है वो बहुत ही ज़्यादा हो गई है। और ये जब तालाब पूरा था तो मेरे पिताजी इस तालाब को किया करते थे और उनको इस तालाब में सिंगाड़े करते हुए लगभग पच्चीस से तीस साल हो गई हैं, हो सकता है कि उससे ज़्यादा भी हो गई हूँ। तो चलिए अब मैं भी चलता हूँ, बैठता हूँ थोड़ी देर छाई में, क्योंकि मैं निकाल आया था यहाँ पे तालाब के इस तरफ और बड़े भाई जो हैं वो बाग में बैठे हुए हैं और यहाँ पे तालाब के किनारे लगे हैं बहुत सारे पेड़ जिसमें कि लोग बैठते हैं छाई में। तो दोस्तों हम लोगों ने बदल लिए हैं अपने कपड़े और समय जो है वो तीन बज चुका है और धूप तो खैर अभी भी है, लेकिन अभी जो है हवा काफ़ी अच्छी चल रही है और धूप जो है वो भी धीमे धीमे हल्की होती चली जाएगी। और यहाँ पे ये देखिए हम लोगों की बेल जो है पीली पीली हो रही है बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि उसकी जड़ जो है ऊपर है अभी। और ये रही हम लोगों की डोंगिया। और कल हम लोगों की खुटियाँ जो है वो ख़त्म हो गई थी, इसीलिए आज हम लोगों ने खुटियाँ बनाई हैं बहुत सारी। और इनको ही बनाने में हम लोगों को लग गया बहुत ही ज़्यादा समय, क्योंकि ये जो लकड़ी है जिसकी हम लोग ये खुटियाँ बनाते हैं, ये अरहर के दाल का पेड़ है जिसको कि खाड़ू बोलते हैं। और ये हम लोगों के घर पे था नहीं, जिसको कि बड़े भाई एक गाँव से लेने गए थे, क्योंकि ये जो खाड़ू है वो गाँव वगैरह में होती है। और जहाँ से बड़े भाई ये लकड़ी लेने गए थे वो हम लोगों के घर से लगभग तीन से चार किलोमीटर दूर था। और उसके बाद में हम लोगों ने इस लकड़ी को काटा और फिर उसके बाद में उसको कुछ इस तरीके से बांधा है। और ये जो है इसको डाब बोलते हैं, जो कि नहर या बम्बा और खेतों की मेड़ पे मिल जाता है। लेकिन जो नहर और बम्बों के किनारे पेड़ होते हैं वो पतार होती है, जिसकी पत्ती बहुत ही ज़्यादा मोटी होती है, जिसमें कि सरकंडा वगैरह निकलता है, जिसके लोग गाँव में सूप वगैरह बनाते हैं। और ये डाब होता है जिसकी पत्ती जो है वो पतली होती है, इसीलिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। और बड़े भाई यहाँ पे डोंगिया को चला रहे हैं और डोंगिया में मैं बैठा हूँ। और यहाँ पे अगर मैं आपको खड़े होकर दिखाऊँ, वहाँ पे आपको बेल का नार दिख रहा होगा, ये देखिए, जो कि उखड़ा डला हुआ है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे बेल की जड़ को जो है अपनी खुटियों से बांध के ज़मीन में लगा रहे हैं। और यहाँ पे बेल जो है वो बहुत ही ज़्यादा पीली है। यहाँ पे बेल के छत्तों के साथ साथ अगर आपको ये पत्ते दिख रहे होंगे, ये देखिए, ये पत्ते हैं सफ़ेद कमल के, क्योंकि तालाब वगैरह में कहीं कहीं लोग कमल भी करते हैं, लेकिन इसके पत्ते जो हैं वो कमल के जैसे ही हैं। और इसमें जो फूल लगता है वो सफ़ेद फूल लगता है। और ये भी हमारे तालाब में बहुत ही ज़्यादा हो जाता है, लेकिन हम लोगों के लिए ये तो कूड़ा है, क्योंकि इसके पत्ते जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा बड़े हो जाते हैं, जो कि अच्छी खासी जगह को कवर कर लेते हैं। इसीलिए हम लोग तो इसको उखाड़ ही देते हैं अपने तालाब से। और इसकी जड़ें अगर मैं आपको दिखाऊँ तो ये देखिए बहुत लंबी लंबी होती हैं। और ये तो अभी सिर्फ एक छोटा सा पौधा है, लेकिन जब ये बड़ा होता है तो ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जाता है। और फिर इसमें लगते हैं बहुत सारे सफ़ेद सफ़ेद फूल। और ये तालाब में बहुत ही ज़्यादा होता है, जगह जगह तो ये देखने को मिल ही जाता है। और जहाँ पर भी ये हम लोगों को मिलता है हम लोग इसको उखाड़ के अपनी डोंगिया में डाल देते हैं। और अगर मैं आपको इसके फूल दिखाऊं तो मैं आपको, अगर मेरे पास कुछ पिछले फ़ोटो रखे होंगे पिछले साल के, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये फूल कैसे दिखते हैं। तो ये देखिए, ये हमारी कुछ पिछली फ़ोटो है जिसमें कि हम लोग कुछ फूल अपने घर पे ले गए थे और हम लोगों ने इसको एक पानी के ड्रम में डाल दिया था, जिसके बाद ये सुबह कुछ इस तरीके से खिल गए थे और ये देखने में कितने अच्छे लगते हैं। लेकिन हम लोग अपने तालाब में खैर इनको नहीं उगने देते हैं और उखाड़ के फेंक देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये बेल भी उखड़ी हुई है और यहाँ पे हमने जड़ में गांठी बांधी थी और ये आप देख सकते हो कि जड़ जो है वो बिल्कुल सड़ गई है। हम लोगों को समझ ही नहीं आ रहा है कि ये जो जड़ है इसकी क्यों सड़ रही है। और यहाँ पे ये बेल की जड़ उखड़ी हुई डली है, ये भी इसका नार गल गया है और ये भी नार गल गया है, कैसे टूट रहा है ये देखिए। ये तो तीन नार तो यहीं पे हो गई है। जो बेल है वो पूरी उखड़ी हुई है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हम लोग ये खुटिया है, इसके डाब को हम लोग एक तरफ करते हैं। इतना करने के बाद में इतना नार थोड़ा हम लोग पीछे छोड़ देते हैं और यहाँ पे इसको अच्छे से बांध देते हैं। यहाँ पे मैंने तीन नार बांध दिए हैं और इस जड़ को अब मैं पानी के नीचे लात के सहारे दबा दूंगा और ये बेल अब नहीं उखड़ेगी। और ये छत्ते जो देखिए बहुत ही पास आ गए हैं, क्योंकि पहले ये बेल के नार जो हैं ऐसे ही पानी में तैर रहे थे। और इसी तरीके से अब मैं यहीं पे आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे भी ये नार उखड़े हुए हैं और इसमें इतना सारा कूड़ा कबाड़ा लग गया है कि मैं क्या बताऊँ। इतनी तो इतना तो कूड़ा कबाड़ा लगा हुआ है इसमें, इसी वजह से इसके नार जो है वो लगातार सड़ रहे हैं। ये देखिए, ये है इसका सबसे निचला हिस्सा और ये देखिए जगह जगह किस तरीके से सड़ रहा है, ये नार काला पड़ गया है। और हम लोग इसमें भी इसी तरीके से ये खुटिया लगाएंगे।
और यहाँ पे आप देख सकते हो कि बेल की जो जड़ है, ये कुछ इस तरीके से ये सुतरे फोड़ती है, जो कि ज़मीन के अंदर लगते हैं। और इस बेल ने खैर ग्रोथ तो की है, ये देखिए, इसने सुतरे तो बहुत ही ज़्यादा फोड़े थे, लेकिन ये बेल पानी के ऊपर ही रही है, जिसकी वजह से ये ज़मीन में नहीं लग पाई है। यही मेन काम करते हैं सिंघाड़े की बेल की जड़ को ज़मीन में रखने का। लेकिन अब मैं इसको यहाँ पे दबा दूँगा तो ये बेल यहीं पे बनी रहेगी और ये सुतरे जो हैं वो ज़मीन को पकड़ने का प्रयास करेंगे। और यहाँ पे हम लोगों ने घास की सफाई इतनी की है, लेकिन घास अभी भी पीछा नहीं छोड़ रही है। ये देखिए, यहाँ पे कहीं कहीं घास के पौधे जो हैं अभी भी जमे हुए हैं। ये देखिए, एक ये पौधा है, जो कि हो सकता है कि जब हम लोग ने यहाँ पे सफाई की थी तो एक दो पौधे यहीं पे छूट गए होंगे, जो कि अब पानी से बाहर दिखने लगे हैं। और ये देखिए, इस बेल की जो जड़ है वो कितने अच्छे तरीके से लगी हुई है और इस बेल ने नई नई किल्लियाँ देना शुरू कर दिया है। ये देखिए, यहाँ पे इस बेल ने कितनी सारी किल्लियाँ दी हैं, आप यहाँ देख सकते हो। नए नए छत्ते आना शुरू हो गए हैं, ये देखिए। और यहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा छत्ते आए हुए हैं। बिल्कुल इसी तरीके से ये जो बेल है, ये भी इसी तरीके से किल्ले या छत्ते देती, लेकिन जब इसकी जड़ ही नहीं लगी है तो ये किल्ले छत्ते कैसे देती। और इस बेल की जो जड़ है वो बहुत ही अच्छे तरीके से लग गई थी, जिसके बाद से ये बेल जो है वो ग्रोथ करना चालू कर गई। ये देखिए, और यहाँ पे घास के पौधे एक दो एक दो करके लगे हुए हैं, जिसको कि मैं साफ़ कर दूंगा। और यहाँ पे ये देखिए, एक एक पौधा उखाड़ने के बाद में कितनी सारी घास हो गई है। इसीलिए हम लोग अपनी डोंगियाँ भी साथ लाए हुए हैं, जिससे कि जहाँ जहाँ भी हम लोगों को घास मिलती है हम लोग उखाड़ के इसको अपनी डोंगिया में रख लेते हैं। तो दोस्तों, कल मैंने वहाँ किनारे से इस बेल के किनारे किनारे की बेल को चेक कर लिया था और जहाँ जहाँ भी बेल की जड़ उखड़ी हुई थी उनको लगा दिया है। और आज हम लोगों ने यहाँ पे इस पूरी बेल को चेक कर लिया है और यहाँ पे भी हम लोगों ने बेल की जड़ को ज़मीन में लगा दिया है। और अब हम लोग जाएंगे वहाँ पे, अगर आपको दिख रहा हो कि वहाँ की बेल जो है वो भी पीली पीली है, ये देखिए। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बेल कितने अच्छे तरीके से ग्रो कर रही है और कितने सारे नन्हे मुन्ने छत्ते निकल रहे हैं। यहाँ पे बेल जो है बहुत अच्छे से चल रही है। और अभी कुछ ही दिन बाद ये जो आपको पानी दिख रहा है ये पूरा पानी झक जाएगा, क्योंकि इस बेल के जो किल्ले हैं वो लगातार या तो बढ़ रहे हैं और नए भी किल्ले निकल रहे हैं। और यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे सिर्फ एक बेल के छत्ते में लगभग पाँच पाँच किल्ले लगे हुए हैं। एक ये है और एक ये है, एक ये, एक ये, एक ये, और ये है इसकी मम्मी। और इसी तरीके से मैं आपको इसमें दिखाता हूँ। ये देखिए, इसमें भी पांच किल्ले लगे हुए हैं, एक दो तीन चार और पाँच। तो यहाँ पे बेल तो हम लोगों की अच्छी खासी ग्रो हो रही है कहीं कहीं की। और अभी इसमें कुछ दिन बाद हम लोग खाद या जाइम वगैरह भी डालेंगे, जिसके बाद से ये बेल जो है और अच्छे से ग्रो करेगी।
तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये बेल किस तरीके से अपने पत्ते उठाए हुए हैं और थोड़ी थोड़ी पीली पीली भी है यहाँ पे। इसीलिए हम लोग यहाँ की भी बेल चेक कर रहे हैं कि कौन कौन सी बेल की जड़ उखड़ी है। जो बेल उखड़ी हुई होती है वो अलग से ही समझ में आ जाती है, क्योंकि उसके छत्तों में जो है वो पीलापन होता है। तो दोस्तों अब बज चुके हैं शाम के पाँच और हम लोगों ने यहाँ की भी बेल को चेक कर लिया है और जो जो बेल यहाँ पे उखड़ी थी उसको भी हम लोगों ने लगा दिया है। हालांकि यहाँ की बेल की कंडीशन जो है उस वाली बेल से काफ़ी अच्छी है और यहाँ की बेल ने कई सारे किल्ले और छत्ते दिए हैं। यहाँ पे ये देखिए बेल किस तरीके से और छत्ते दे रही है लगातार। तो दोस्तों हम लोगों ने आज अपनी पूरी बेल चेक कर ली है और यहाँ पे एक टीला था जिसमें कि घास वगैरह जमी थी, जिसकी वजह से सिर्फ इसी एरिया की बेल जो है वो उखड़ गई थी और उसकी जड़ ऊपर आ गई थी, जिसको कि हम लोगों ने आज पूरा देख लिया है। और यहाँ ऊपर की तो बेल लगी ही है क्योंकि यहाँ पे जगह जो है वो मुलायम थी काफ़ी। और अब किसी दिन हम लोग आएंगे और ये जो तालाब के किनारे घास है ये देखिए, इसको भी हम लोगों को साफ़ करना होगा। और ये जो मेड़ है इस पे तो घास थी ही नहीं, लेकिन जो हम लोगों ने घास तालाब से उखाड़ उखाड़ के यहाँ पे डाली थी वही घास हरी हो गई है, क्योंकि जब यहाँ पे हम लोगों ने घास डाल दी थी तो उसके बाद से पानी बरसने लगा था, जिसकी वजह से घास जो है वो सूख नहीं पाई और फिर से यहीं पे जम गई। लेकिन कोई बात नहीं, मेड़ की घास से हम लोगों को इतनी कोई दिक्कत है नहीं, लेकिन ये जो घास अभी तालाब के किनारे किनारे अंदर जमी हुई है उसको ही हम लोग करेंगे साफ़। और हम लोगों को ये सिर्फ वहाँ से लेके यहाँ तक है और वो वाली जो मेड़ है वो वहाँ से वहाँ तक साफ़ होगी और उसके बाद में वो वाली तो साफ़ ही है बिल्कुल, और उसको तो हम लोगों ने उस दिन साफ़ ही किया था। तो दोस्तों हम लोगों का आज भी काम हो चुका है कंप्लीट और आज काम जो है वो ज़्यादा नहीं था, सिर्फ दो से तीन घंटे का काम था जिसको कि हम लोगों ने कर दिया कंप्लीट। तो दोस्तों कल हमारी वीडियो में एक कमेंट आया था जो कि मोहम्मद हारून शेख जी ने किया था और उन्होंने कहा था कि आप अपना डेली रूटीन भी शेयर किया कीजिए। तो सबसे पहले तो उनको thank you, उन्होंने इतना प्यारा कमेंट किया हमारी वीडियो पे। और अब हम प्रयास करेंगे कि अपने आने वाले ब्लॉग्स में डेली रूटीन भी शेयर करें। और मैं अब आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप हमारी वीडियो पे कमेंट भी कर सकते हैं, आपको क्या अच्छा लगता है क्या अच्छा नहीं लगता है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि हम लोग आपके सारे कमेंट पढ़ते हैं। तो दोस्तों आप लोग ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखें और हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही मत भूलिए। और तब तक के लिए देखते रहिए Singhade Wala Vlogs. मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।